हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल naukari wala में। पर्टिकुलरली आज मैं आपको TATA STEEL के अंदर अप्लाई कैसे करना है उस प्रोसेस के बारे में बताने वाला हूँ। आप सभी को पता होगा कि TATA STEEL के द्वारा रिसेंटली एक अभी नोटिफिकेशन आउट किया गया है और TATA STEEL कोई छोटी मोटी कंपनी नहीं है, एक बहुत बड़ी मल्टीनेशनल कंपनी है जिसके अंदर अगर आप एक बारी जॉब लग जाते हैं तो आपकी लाइफ पूरी सेटल्ड है और बहुत बढ़िया सैलरी आपको यहाँ पे मिलती है। और इसका जो वर्क कल्चर है वो बहुत बढ़िया है, इन्वायरमेंट बहुत अच्छा है कंपनी का, फैसिलिटीज़ बहुत अच्छी है। तो यहाँ पे जो रिसेंटली नोटिफिकेशन निकला है उसका डिटेल वीडियो मैं आपको पहले से ही दे चुका हूँ और उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो पहले जाके देख लेना। उस वीडियो के अंदर मैंने कवर किया है कि आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, सारी चीज़ें कवर कर रखी है। ऊपर आई बटन में भी आप देख सकते हैं, वहाँ पे भी आपको लिंक मिल जाएगा। आई बटन पे क्लिक करेंगे तो आप उस वीडियो को वॉच कर सकते हैं या फिर आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको ए टू जेड पूरा डिटेल बताऊंगा, पूरा प्रोसेस बताऊंगा कि आप अप्लाई कैसे करेंगे। और इसका जो एप्लीकेशन फ़ीस है वो ज़ीरो रुपये है, मतलब कि किसी भी बच्चे को एक रुपया भी पे नहीं करना है। ये बिल्कुल आपका फ्री का फॉर्म रहेगा, मतलब कि फ्री के अंदर आप इसको बड़े आराम से अप्लाई कर सकते हैं। तो आइए अप्लाई कैसे करना उस प्रोसेस के बारे में जानते हैं, लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर देना, और अगर आप पहली बार इस चैनल पे विजिट कर रहे हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर लीजिएगा ताकि जब मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूंगा आपके पास सबसे पहले नोटिफिकेशन आएगा और आप उसको डायरेक्टली अप्लाई कर पाओगे। आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैंने डायरेक्टली TATA STEEL की ऑफिशियली वेबसाइट को ओपन कर ली है और मैं आपको TATA STEEL की ऑफिशियली वेबसाइट का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर दे चुका हूं, तो वहां पे आपको क्लिक करना है, आपके सामने डायरेक्टली ये टैब ओपन होगा। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं TATA STEEL की ऑफिशियली वेबसाइट है, ऊपर भी देख पा रहे हैं। यहाँ पे आपको अप्लाई नाउ का बटन मिल रहा है, तो आपको कुछ नहीं करना है, अप्लाई नाउ वाले बटन पे क्लिक कर देना है। और अगर आप नोटिफिकेशन डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ पे डाउनलोड एडवर्टाइजमेंट, यहाँ पे पीडीएफ फाइल है, आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो अभी हम जान रहे हैं अप्लाई कैसे करना है। तो यहाँ पे नीचे अप्लाई नाउ का बटन दे रखा है, इस पर क्लिक करना है। आपके सामने कुछ ऐसा टैब ओपन होगा और TATA STEEL के द्वारा यहाँ पे इंजीनियर ट्रेनी का एप्लीकेशन फॉर्म निकला है और ये एक बहुत बढ़िया अपॉर्चुनिटी रहेगी उन सभी कैंडिडेट के लिए जो कि रिसेंटली पास आउट होने वाले हैं, जिनका पास आउट ईयर 2024 का है, पास आउट हो चुके हैं या फिर 2024 से पहले पास आउट हो चुके हैं, उन सभी कैंडिडेट के लिए एक बहुत बढ़िया वैकेंसी है, अप्लाई जरूर करना। बस इसका एग्ज़ाम होगा, इंटरव्यू होगा, उसके बाद मेडिकल एग्ज़ाम, फिर आपको ज्वाइनिंग यहाँ पे मिल जाएगी। पूरा डिटेल में मैंने इसके लिए ऑलरेडी वीडियो डाल रखा है चैनल पे, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। तो ये जो एप्लीकेशन फॉर्म है इसको ध्यानपूर्वक देखना।
यहाँ पे टॉप पे दे रखा है एप्लीकेशन फॉर्म, ये TATA STEEL दे रखा है और यहाँ पे एस्पायरिंग इंजीनियर प्रोग्राम रहता है जिसके तहत आपको यहाँ पे इंजीनियर ट्रेनिंग का पोजीशन मिलता है। और जैसे ही एक साल कंप्लीट होगा तो आप यहाँ पे असिस्टेंट इंजीनियर के तौर पे यहाँ पे काम करेंगे और उसके दो तीन साल के बाद आप यहाँ पे असिस्टेंट मैनेजर के तौर पे काम करेंगे। तो यहाँ पे प्रोग्रेस बहुत ही बड़ी आपको मिल जाती है। अब यहाँ पे सबसे पहले दे रखा है, जहाँ पे स्टार दे रखा है वो आपका मैंडेटरी ऑप्शन है। जैसे कि यहाँ पे रिक्रूटमेंट टाइप है उसके आगे स्टार दे रखा है, तो ऐसे बहुत सारे यहाँ पे ऑप्शन दे रखे हैं। तो जिस ऑप्शन के आगे स्टार दे रखा है वो आपका मैंडेटरी है, मतलब कि कंपलसरी है, आप उसको खाली नहीं छोड़ सकते। अगर आपने उसको खाली छोड़ा तो ये फॉर्म सबमिट नहीं होगा। अब यहाँ पे आप देख पाएंगे कि पहला दे रखा है रिक्रूटमेंट टाइप। अगर मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे अगर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे दो ऑप्शन अवेलेबल है। पहला दे रखा है जनरल का, दूसरा दे रखा है यहाँ पे फीमेल स्पेसिफिक ड्राइव। जो कैंडिडेट यहाँ पे फीमेल हैं उनको यहाँ पे क्लिक करना है, क्योंकि फीमेल के लिए अलग से वैकेंसी निकली है, उसका सेम नोटिफिकेशन है जो जिस पे मैंने वीडियो नहीं बनाया था, तो मैं आपको बता देता हूँ। सेम नोटिफिकेशन है, सेम ब्रांच एलिजिबल जो यहाँ पे एलिजिबल है, जो यहाँ पे आपका जनरल कैंडिडेट के लिए है वही यहाँ पे फीमेल कैंडिडेट के लिए है। तो अगर आप फीमेल कैंडिडेट है तो यहाँ पे आप सेलेक्ट करेंगे, अगर आप मेल कैंडिडेट है तो यहाँ पे जनरल पे सेलेक्ट करेंगे। तो यहाँ पे मैंने जनरल पे सेलेक्ट कर लिया है। उसके बाद आता है कैंडिडेट टाइप। गलती कहाँ होगी यहाँ पे कैंडिडेट टाइप के अंदर क्या गलती होगी? देखिए, अगर आप यहाँ पे एम्प्लॉय वार्ड के अंदर आते हैं, मतलब कि आपका कोई यहाँ पे आपके पिताजी है, आपके कोई फैमिली मेम्बर है जो कि TATA STEEL में काम कर रहे हैं, काम कर चुके हैं या फिर कभी काम किया है, तो यहाँ पे वो आप क्लिक करेंगे। या फिर आप खुद काम कर रहे हैं TATA STEEL के अंदर तो आप यहाँ पे क्लिक करेंगे। और अगर आपके फैमिली मेम्बर में से किसी भी व्यक्ति ने काम नहीं किया है, कोई नहीं काम कर रहा TATA STEEL के अंदर, तो आप जनरल यहाँ पे ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे। तो यहाँ पे मैं फर्स्ट वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर रहा हूँ, क्योंकि ये मैं मान के चल रहा हूँ कि आप पहली बार ही जॉब लगेंगे TATA STEEL के अंदर, आपके किसी फैमिली मेम्बर ने काम नहीं किया है, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने फर्स्ट ऑप्शन को सिलेक्ट कर लिया। उसके बाद आता है आधार कार्ड नंबर, तो जो कि आपके पास है वो आपको यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद आता है पर्सनल डिटेल, तो यहाँ पे आपका फर्स्ट नेम आएगा और यहाँ पे आपका लास्ट नेम आएगा। अब कभी-कभी क्या होता है, किन्हीं बच्चों का मिडिल नेम नहीं होता, ठीक है। जैसे कि फॉर एग्जांपल लेके चल रहा हूँ राहुल कुमार यहाँ पे यादव, तो मैंने ये एग्जाम्पल लिया राहुल कुमार यादव, ये मैंने एग्जाम्पल लिया है, ठीक है। तो यहाँ पे आप लिखेंगे राहुल और यहाँ पे आप लिखेंगे कुमार और यहाँ पे आप लिखेंगे यादव। और अगर आपका नाम राहुल यादव है तो यहाँ पे आप लिखेंगे सबसे पहले राहुल, लास्ट नेम में लिखेंगे यादव, कुमार, यहाँ पे जो मिडिल नेम है उसको आप खाली छोड़ देंगे। और वैसा भी यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि मिडिल नेम के आगे कोई स्टार नहीं दे रखा, तो ये मैंडेटरी नहीं है, आप इसको खाली छोड़ सकते हैं। उसके बाद आता है यहाँ पे जेंडर, तो जो भी आपका जेंडर है आप उसको सेलेक्ट कर सकते हैं, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको कैटेगरी सेलेक्ट करनी है। अब बच्चे यहाँ पे गलती करेंगे, हंड्रेड परसेंट गलती करेंगे, तो यहाँ पे मैं कैटेगरी पे जाता हूँ। अब देखिए ऊपर जो दे रखा है वो कैटेगरी नहीं था। अब यहाँ पे आप अगर थोड़ा ऊपर आएंगे तो ये आपका था एप्लीकेशन फॉर्म, रिक्रूटमेंट टाइप और कैंडिडेट टाइप था, ये कैटेगरी नहीं था। तो इसके अंदर आपको दोनों में जनरल सेलेक्ट करना है या फिर आप उसके अकॉर्डिंग सेलेक्ट कर सकते हैं, जो भी यहाँ पे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया मैंने आपको बताया। कैटेगरी के अंदर क्या डालना है, यहाँ पे प्लीज़ सेलेक्ट के ऊपर मैंने क्लिक किया है और यहाँ पे आप देख सकते हैं जनरल और अदर, और यहाँ पे एसटी और यहाँ पे एससी। अब देखिए TATA STEEL एक प्राइवेट कंपनी है जिसके अंदर आपका जनरल, ईडब्ल्यूएस और ओबीसी कैटेगरी को एक ही कैटेगरी में यहाँ पे मान लिया गया है, जो कि आपका जनरल है। ठीक है, तो अगर आप जनरल कैंडिडेट हैं, अगर आप ओबीसी कैंडिडेट हैं या फिर अगर आप ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट हैं तो आपको यहाँ पे जनरल और अदर वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। और अगर आप यहाँ पे एसटी कैंडिडेट हैं तो यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे, और अगर आप यहाँ पे एससी कैंडिडेट हैं तो यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे। I hope आपको समझ में आ गया होगा। फिर से देख लेना एक बारी अगर आपको समझ में नहीं आया। अगर आप जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट हैं तो पहला ऑप्शन आपको सिलेक्ट करना है, और अगर आप एसटी कैंडिडेट हैं तो ये सेकंड, और अगर आप एससी कैंडिडेट हैं तो ये थर्ड। तो यहाँ पे मैं फर्स्ट ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेता हूँ। अब यहाँ पे आता है डोमिसाइल स्टेट, तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो इसके अंदर ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट पार्टिसिपेट कर सकते हैं, कहीं से भी आप बिलोंग करते हैं आप उस पर क्लिक करके डाल सकते हैं। तो मैंने रैंडमली डाल दिया। उसके बाद आता है विजिबल आइडेंटिफिकेशन मार्क, तो यहाँ पे अगर आपके शरीर पे, आपके फेस पे, आपके हैंड पे कोई कट है या कोई मोल है, कोई तिल है, तो उसके बारे में आप डिटेल डाल सकते हैं। और अगर आप पीडब्ल्यूडी के कैंडिडेट है तो यस और नो में आंसर कर सकते हैं। आपका डीओबी क्या है, आधार कार्ड के अकॉर्डिंग आएगा और टेंथ की मार्कशीट के अकॉर्डिंग आएगा। कॉन्टैक्ट डिटेल के अंदर आपका ईमेल आईडी डालना है और ये कैप्चा कोड यहाँ पे डालना है और वेरीफाई करना है। जैसे ही आप वेरीफाई पे क्लिक करेंगे तो जो ईमेल आईडी यहाँ पे आपने डाला होगा, यहाँ पे नीचे एक बॉक्स बनेगा, उसमें ओटीपी आपको फिल कर देना है जो ईमेल आईडी पे आपको मिलेगा, और उसी ईमेल आईडी पे ओटीपी आएगा जो ईमेल आईडी आपने यहाँ पे डाला है। उसके बाद यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर डालना है, एक्टिव मोबाइल नंबर, और ये कैप्चा कोड यहाँ पे डालना है, वेरीफाई करना है। वेरीफाई करेंगे तो एक बॉक्स बनेगा और आपके मोबाइल नंबर पे जो आपने यहाँ पे डाले हैं उस पर ओटीपी आएगा, वो यहाँ पे फिल करके आपको वेरीफाई कर देना है। लैंडलाइन नंबर आप डालना चाहते हैं तो आप डाल सकते हैं, नहीं तो उसको खाली छोड़ सकते हैं, कोई स्टार नहीं दे रखा इसके आगे। अब यहाँ पे दे रखा है एड्रेस फॉर कम्युनिकेशन, तो आप अपना एड्रेस इजीली फिल कर देना, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, रॉकेट साइंस नहीं है, आप इजीली फिल कर सकते हैं, इसको मैं बताऊंगा नहीं। उसके बाद आता है एकेडमिक क्वालिफिकेशन। अब यहाँ पे दे रखा है, ध्यानपूर्वक देखिएगा, please tick the box if you have completed diploma after tenth. अगर आपने दसवीं के बाद डिप्लोमा किया है और उसके बाद बीटेक कर रखा है तो आप इस बॉक्स को सिलेक्ट कर देना, क्योंकि इस वैकेंसी के लिए ओनली बी बीटेक वाले एलिजिबल है। तो अगर आपने टेंथ के बाद डिप्लोमा किया है और उसके बाद अगर आपने बीटेक किया है तो आप इस बॉक्स पे टिक करेंगे, और अगर आपने नहीं कर रखा तो आप इसको खाली छोड़ देंगे।
अब जैसे कि मैं इस बॉक्स पे अगर टिक करता हूँ, ठीक है, तो यहाँ पे जो ऑप्शन है ये यहाँ से हटे जाएंगे, ठीक है। तो आपको यहाँ पे टेंथ का डालना है और अगर आपने यहाँ पे बॉक्स पे टिक करेंगे तो आप क्या करेंगे, यहाँ पे ट्वेल्थ का तो डाल नहीं सकते, तो आपको डिप्लोमा का डालना पड़ेगा। देखिए मैं यहाँ पे मैं टिक कर देता हूँ पहले, तो यहाँ पे मैंने टिक कर दिया, तो आपको ऐसे करना है, ठीक है। उसके बाद आपको स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे आ जाता है आपका टेक्निकल क्वालिफिकेशन। टेक्निकल क्वालिफिकेशन के अंदर यहाँ पे लोकेशन बता रखी है इन्होंने कि आपकी जो लोकेशन रहेगी जहाँ पे आपका यहाँ पे हायरिंग चलेगा, तो यहाँ पे आपको जाके काम करना पड़ेगा। जॉब लोकेशन दे रखा है। क्वालिफिकेशन के अंदर आप डाल सकते हैं जो भी आपका क्वालिफिकेशन है, जैसे कि आपने बी बी टेक कर रखा है, बी एस सी कर रखा है या फिर एम टेक या एम एस सी कर रखा है, तो उन दोनों में से एक को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आता है यहाँ पे कि आपकी डोमेन कौन सी है, जैसे कि आपकी ब्रांच कौन सी है, तो यहाँ पे बहुत सारी ब्रांच है, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स, इंस्ट्रूमेंटेशन और पावर इलेक्ट्रॉनिक्स। उसके बाद मैकेनिकल, मेटलर्जी, मिनरल, माइनिंग। उसके बाद यहाँ पे ये सारी ब्रांच एलिजिबल है, लेकिन यहाँ पे सिविल ब्रांच एलिजिबल नहीं है। सिविल के लिए अलग से वैकेंसी आती है इसके अंदर, तो जिसका इसका नोटिफिकेशन भी आपको लगभग एक डेढ़ महीने के अंदर मिल जाएगा। जैसे ही आएगा मैं आपको अपडेट दे दूंगा। तो अभी के लिए ये सारी ब्रांच एलिजिबल है। मैं यहाँ पे इलेक्ट्रिकल सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पे जो दे रखा है कि टेक्निकल क्वालिफिकेशन आपको फिल करना पड़ेगा, यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है, तो यहाँ पे मैं प्लीज सेलेक्ट के अंदर सेलेक्ट कर लेता हूँ बीटेक। उसके बाद यहाँ पे आपके मार्क्स कितने बने हैं ये सब कुछ आपको फिल कर देना है। जो भी यहाँ पे दे रखा है, पास आउट ईयर कौन सा है, टोटल मार्क्स कितने हैं। अदर क्वालिफिकेशन अगर आपने कुछ अदर में कर रखा है, जैसे कि आपने डिप्लोमा कर रखा है, अब जो कैंडिडेट टेंथ के बाद किए डिप्लोमा, उसके बाद किए उन्होंने बीटेक, तो यहाँ पे वो डिप्लोमा को सिलेक्ट करेंगे। और अगर आपने बीटेक के बाद एमटेक कर रखा है तो आप इसको सेलेक्ट भी कर सकते हैं। उसके बाद नीचे आना है डिटेल ऑफ वर्क एक्सपीरियंस, तो अगर आपके पास कोई एक्सपीरियंस है तो ही आप इसको फिल करेंगे, ये कोई मैंडेटरी नहीं है, यहाँ पे कोई स्टार नहीं दे रखा है तो आप इसको खाली छोड़ सकते हैं। एक्सपीरियंस है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे अगर आपको एक्सपीरियंस नहीं है तो यहाँ पे आपका कुछ नहीं आएगा, और अगर आपके पास एक्सपीरियंस आपने फुल फिल किया है तो कैलकुलेट टोटल वर्क एक्सपीरियंस यहाँ पे क्लिक करेंगे तो वर्क एक्सपीरियंस टोटल यहाँ पे आ जाएगा, कितने दिन का एक्सपीरियंस है। उसके बाद आता है सबसे important upload resume. Resume upload कर देना यहाँ पे, और रिज्यूम का साइज यहाँ पे 200 के बी के अंदर होना चाहिए, पीडीएफ की फॉर्मेट में आपका होना चाहिए, डॉक की फॉर्मेट में हो सकता है। और ध्यान रखिएगा, इतना तो आपको पता होगा, रिज्यूम के साइज को कम कर लीजिएगा। पीडीएफ एडिटर के एप्लीकेशन है वो आपको मिल जाएगा प्ले स्टोर पे। और उसके बाद पूछा गया है प्रेफरेंस फॉर इंटरव्यू सेंटर, तो इंटरव्यू सेंटर कौन सा आपको, आप कौन से इंटरव्यू सेंटर को प्रेफरेंस देंगे, यहाँ पे दे रहा है, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे दे रहा है आपका बेंगलोर दे रहा है सबसे पहला तो, उसके बाद दे रहा है भुवनेश्वर, दिल्ली, जमशेदपुर, कोलकाता। तो ये सारे आपके इंटरव्यू सेंटर है और एक मुंबई भी दे रखा है। तो यहीं में से आपको कहीं पे आपको जाना पड़ेगा और जाके इंटरव्यू को देना पड़ेगा। नियरेस्ट यहाँ पे दिल्ली पड़ता है, तो अगर आप दिल्ली का चूज़ करेंगे तो बेस्ट रहेगा, बाकी आप अपने अकॉर्डिंग देख लेना, आपके नियरेस्ट सिटी के अंदर जो भी है उसको आप देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे I understand पे क्लिक करना है, जो चेक बॉक्स दे रखा है, नीचे आना है थोड़ा सा, और यहाँ पे आपको एक बॉक्स और मिलेगा तो यहाँ पे आपको क्या करना है, ये जो दे रखा है वही आप यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं, या फिर आप यहाँ पे कस्टमर और विजिटर पे क्लिक करके यहाँ पे मैं इसको जो आपका फोर्थ नंबर है उसको सिलेक्ट करता हूँ और स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे डेटा प्राइवेसी को आपने एग्री कर लिया है और सबमिट वाला बटन है, इस पर क्लिक करके आप इस फॉर्म को सबमिट कर सकते हैं। तो ये आपका पूरा एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट हो जाएगा। जैसे ही एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट होगा आपको ईमेल आ जाएगा, जो भी आपकी ईमेल आईडी यहाँ पे आपने डाली है उस पर ईमेल आ जाएगा। और यहाँ पे आपको किसी भी टाइप का एक रुपया पे नहीं करना, फ्री का ये फॉर्म है। कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही। ऑल the very best, जय हिंद।